हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास जो है राशन कार्ड है और राशन कार्ड से जो है अपना अनाज का उठाव करते हैं, यानी कि उनको जो है अनाज मिलता है, जो कि आप सभी जानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाज जो है देना बिल्कुल फ्री कर दिया हुआ है, यानी कि बिल्कुल फ्री में आप राशन ले सकते हैं, कोई भी आपको पेमेंट नहीं करना है। और ये बात मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कि आपको जो है एक ही डीलर के पास से नहीं लेना है, आप चाहें जिस भी डीलर से लेना चाहते हैं वहाँ जाकर अपना जो राशन है उसका उठाव कर सकते हैं। पहले जो है डीलरों का थोड़ा ज़्यादा दादागिरी चलता था, बहुत सारे लोग जो है प्रताड़ित करते थे, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, आप कहीं से भी अपना राशन का उठाव कर सकते हैं। लेकिन अभी जो है बिहार सरकार का जो खाद्य पदार्थ विभाग है, जैसे कि जो भी राशन कार्ड का डिपार्टमेंट है, उसके द्वारा जो है एक अपडेट आया हुआ है जिसमें कहा गया है कि अब जो है राशन कार्ड धारकों को kyc करवाना पड़ेगा। तो kyc को लेकर जो है जानकारी यहाँ पे निकल के आई हुई है। हालांकि ये जानकारी जो है पर्टिकुलर जगह से निकल के आई हुई है, हो सकता है कि धीरे धीरे जो है पूरा बिहार में इसको मतलब कराए जा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी आपको हम बताने जा रहे हैं कि जो भी राशन कार्ड धारकों का kyc होने वाला है वो kyc किस तरह से होने वाला है, इसके लिए आपको कोई चार्ज देना है कि नहीं देना है और अपडेट कहाँ से निकल के आया हुआ है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ नीचे लिंक है, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग ज्वाइन नहीं करते हैं, वहाँ पे जो भी छोटा छोटा अपडेट होता है हम शेयर करते रहते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले मेरे पास जो है दैनिक भास्कर का जो है एक आर्टिकल्स है, यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि आठ दिन पहले यहाँ पे पब्लिश किया गया है, जिसमें बोला गया है कि राशन कार्ड के सभी सदस्यों का ई kyc जरूरी, यानी कि राशन कार्ड में जितने भी सदस्य हैं उन सबका जो है ई kyc करवाना पड़ेगा। ठीक है, कहाँ से निकल के आया हुआ है? चकाई एक जगह है जो कि जमुई में I think पड़ता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि चकाई प्रखंड से निकल के आया हुआ है। तो एक जो है पर्टिकुलर जगह से निकल के आया हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है, धीरे धीरे जो है सभी प्रखंड में इसकी सूचना आएगा और जो भी राशन कार्ड धारक हैं उनको जो है kyc करवानी पड़ेगी। चलिए, तो दैनिक भास्कर का हो गया। यहाँ पे देखेंगे तो प्रभात खबर में भी जानकारी इसकी दी गई है। देखिए यहाँ पे कि राशन कार्ड धारकों का ई kyc कराना कंपलसरी है, यानी कि ज़रूरी है। अभी कहाँ से निकल के आया हुआ है देख सकते हैं, यहाँ पे जमुई से निकल के आया हुआ है, जो अलीगंज है उसके द्वारा यहाँ पे निकल के आया हुआ है कि राशन कार्ड धारकों का 100 परसेंट ई kyc कराने को लेकर विभाग के कर्मी लगातार काम कर रहे हैं। इसे लेकर डीलरों को भी सभी लाभुक को घर घर जाकर kyc करने का निर्देश दिया गया है, यानी कि जो भी डीलर हैं उनके माध्यम से ही आपका kyc होने वाला है। इसमें जो भी राशन कार्ड के सभी सदस्य हैं, मतलब कि राशन कार्ड में कई सारे जो है आपके घर के फैमिली मेम्बर होते हैं, उन सभी का जो है बायोमेट्रिक देकर आपको kyc करना पड़ेगा। जानकारी देते हुए प्रखंड जो आपूर्ति पदाधिकारी सनी कुमार ने कहा कि विभागीय निर्देश के आलोक में, मतलब विभाग के जो है द्वारा निर्देश दिया गया है, तो ये जो है सभी जिले में धीरे धीरे एप्लीकेबल हो जाएगा। फिलहाल ये जमुई से अपडेट निकल के आ रहा है। राशन कार्ड धारकों का सभी सदस्यों का ई kyc कराना अनिवार्य है। ऐसा नहीं होने पर लाभुक को परेशानी का समस्या करना पड़ेगा और राशन उठाव में भी दिक्कत होने लगेगी। उन्होंने बताया कि प्रवासी मजदूरों का भी डाटा वेरिफिकेशन करना आवश्यक है।
प्रवासी मजदूर जिनकी अब तक राशन कार्ड नहीं बना है, उन्हें राशन कार्ड बनाने के लिए जल्द से जल्द ऑनलाइन अप्लाई आवश्यक है। ऑनलाइन अप्लाई होते ही आचार संहिता के बाद उनका राशन कार्ड स्वीकृत कर दिया जाएगा। उन्होंने सभी लोगों से kyc को लेकर अपने क्षेत्र में पीडीएस डीलर से संपर्क करने की अपील किया। उन्होंने कहा कि ई kyc निःशुल्क किया जाना है। अगर किसी के द्वारा राशि की मांग की जाती है और जानकारी मिलती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मौके पर सभी जो है डीलर यहाँ पे उपस्थित थे। यहाँ पे इन्होंने कहा हुआ है कि आपका जो kyc है बिल्कुल फ्री में होगा, उसके लिए कोई भी आपको चार्ज नहीं देना है। और डीलर को जो है निर्देशित किया जाएगा कि वो जो है घर घर जाकर जो भी राशन कार्डधारी हैं उसमें जितने भी फैमिली मेम्बर हैं उन सबका जो है बायोमेट्रिक लेकर उनका जो kyc है वो कंप्लीट करें, क्योंकि घर में जो है जितने भी फैमिली मेम्बर हैं राशन कार्ड के उन सभी का जो है kyc करना है। तो अगर डीलर के पास जाएंगे तो काफ़ी भीड़ लगेगा और सभी को समस्या होगा, तो इसलिए डीलर को निर्देशित किया जा रहा है कि घर घर जाकर जो इनका kyc कीजिए। बाकी आप यहाँ पे हिंदुस्तान का भी देख सकते हैं, इसमें भी जानकारी दिया गया है कि प्रखंड कार्यालय परिषद स्थित सभा भवन में बुधवार को एसडीपीओ दीक्षित शर्मत की अध्यक्षता में पीडीएस डीलरों के साथ बैठक हुई। बैठक में एसडीओ द्वारा पीडीएस डीलरों को राशन कार्ड के सभी सदस्यों का ई kyc करने का निर्देश दिया। यानी कि यहाँ भी बोला जा रहा है कि आपको जो है ई kyc करना है। तो समझिए कि आपके पास राशन कार्ड है तो आपका जो है ई kyc करना मैंडेटरी किया गया है। धीरे धीरे सभी जिला में एप्लीकेबल हो जाएगा। हालांकि अभी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये सारे काम जो है इलेक्शन के बाद ही होने वाले हैं, तो आराम से रहिए, निश्चिंत रहिए। जब पूरे बिहार में लागू हो जाएगा तो फिर से हम अपडेट लेकर आ जाएंगे। लेकिन इसके बारे में आपको जानकारी मिल गया कि हाँ, जो भी राशन कार्ड धारी है उनका जो kyc है वो होना मैंडेटरी है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।